हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Reema, welcome to my channel. आज हम देखिए इस तरीके की बहुत ही प्यारा सा patchwork sleeves design बनाना सीखेंगे। ये देखिए बहुत ही सिंपल और स्टाइलिश लुक आता है इसका। तो अगर आप बनाना सीखना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो देखिए पहले हम sleeves की कटिंग कर लेंगे। तो ये है मेन फैब्रिक और ये लाइनिंग है। तो देखिए यहाँ पे हम लाइनिंग पे कटिंग करेंगे। तो measurement के अकॉर्डिंग देखिए इसे चार फोल्ड कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए चौड़ाई मैंने साढ़े आठ इंच लिया है और लंबाई ग्यारह इंच लिया है, लगभग दस इंच तैयार रखना है। अब देखिए इसे आर्म होल की गोलाई करने के लिए यहाँ पे तीन इंच पे निशान लगाएंगे। ये मैंने ओपन साइड में निशान लगाया है। और यहाँ पे देखिए जितनी फिटिंग रखना है तो यहाँ पे मुझे फिटिंग पौने छः इंच का रखना है और उससे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हम यहाँ पे लेंगे, तो ये सवा सात इंच। तो देखिए इसको ऐसे मिला लेंगे तो इस पर फिटिंग आएगा और उसके बाद डेढ़ दो इंच यहाँ पे सिलाई के लिए रख लेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये मैंने सवा चार इंच पे निशान लगाया है। देखिए यहाँ की गोलाई जितना है फिटिंग इसको नापते हैं और इसका हाफ करते हुए देखिए यहाँ पे निशान लगा लेते हैं ऐसे। इसके बाद देखिए इसको ऐसे तिरछे में मिला देंगे और मिलाने के बाद यहाँ पे देखिए ऐसे गोलाई के साथ कटिंग करेंगे और यहाँ पे बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट कटिंग हो जाएगा। तो पूरा मार्किंग हो गया है, देख सकते हैं बिल्कुल इसी निशान पे ऐसे कटिंग कर लेंगे। इसके बाद देखिए फ्रंट साइड में लगभग पौने एक इंच ऐसे गहराव कर लेंगे। ज्वाइंट करते समय देखिए ये फ्रंट साइड में ज्वाइंट होगा। तो देखिए ये उल्टा साइड है, दोनों साइड में मैंने निशान लगा लिया है ताकि सीधा उल्टा का पता चले। और ये जो मेन फैब्रिक है देखिए अब इसके ऊपर रखते हुए कटिंग कर लेंगे। तो देखिए मेन फैब्रिक से नीचे की तरफ ये सिलाई में नहीं जाएगा। तो लाइनिंग को मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा करते हुए देखिए ऐसे फैलाते हुए रख लिया है। अब देखिए इसे सेम बराबर कटिंग कर लेंगे। देख सकते हैं कटिंग हो गया। अब इसकी सिलाई करेंगे तो सिलाई करने के लिए देखिए ऐसे रख लेंगे। यानी कि देखिए जो लाइनिंग का सीधा साइड है इसको ऐसे ऊपर की तरफ करते हुए रखेंगे और मेन फैब्रिक का सीधा साइड ऐसे अंदर की तरफ करते हुए रख लेंगे। देख सकते हैं। और सिलने के लिए इसके ऊपर ऐसे पलट लेना है और लाइनिंग को देखिए ऐसे लगभग हाफ इंच दबाते हुए देखिए इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो देखिए पहले इसके ऊपर ऐसे लगभग हाफ इंच पे निशान लगा लेंगे और इतना ही फैब्रिक देखिए ऐसे दबाते हुए इसके ऊपर सिलाई करेंगे। तो सिलाई करने के लिए देखिए जो पाइपिंग है इसमें इसके नीचे नीचे पूरे में सिलाई करेंगे, पाइपिंग के नीचे नीचे। देख सकते हैं इस प्रकार सिलने के बाद लाइनिंग को ऐसे सीधा कर लेंगे और फिर यहाँ पे देखिए पूरे में किनारे किनारे सिलाई कर लेंगे ताकि ये लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों एक साथ अटैच हो जाए। फिर देखिए अगर मेन फैब्रिक एक्स्ट्रा हो जाता है तो उसको ऐसे कट करके बराबर कर लेना है। इसी प्रकार देख सकते हैं दोनों sleeves मैंने तैयार कर लिया है। अब देखिए सेंटर में यहाँ पर डिजाइन्स बनाना है तो पहले उसकी कटिंग करेंगे। तो देख सकते हैं sleeves को ऐसे बीचों बीच फोल्ड करते हुए पहले इसका सेंटर निकालेंगे और देखिए यहाँ पे नीचे की तरफ भी सेंटर में निशान लगा देती हूँ ताकि पट्टी जॉइंट करते समय ये इधर उधर ना हो। तो देख सकते हैं इसमें का सेंटर बन गया। अब देखिए इसको अंदर की तरफ फोल्ड करने के लिए मैंने लाइनिंग लिया है।
तो लाइनिंग की जो लंबाई है, देखिए जहाँ तक आपको डिजाइन्स बनाना है उससे लगभग एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कटिंग कर लेना है। तो पट्टी को मैंने यहाँ पे डबल करते हुए रखा है और टोटल चौड़ाई यहाँ पे सवा दो इंच लिया है डबल में। तो पहले देखिए ऐसे एक इंच पे निशान लगाएंगे और इसको ऐसे सीधा कर लेंगे। देख सकते हैं एक इंच पे मैंने इसको सीधा कर लिया। अब देखिए इसके दूसरे साइड में भी एक इंच लेते हुए ऐसे सीधा कर लेंगे, यानी कि देखिए बीच में दो इंच का गैप रहेगा। तो चौड़ाई दो इंच हो गया और इसकी जो लंबाई है देखिए बॉर्डर के ऊपर तक हम सिलाई करेंगे। तो पहले देखिए दोनों का सेंटर ऐसे मैच करते हुए पहले बीचों बीच सिलाई कर लेंगे ताकि ये इधर उधर ना हो। और फिर ये जो हमने निशान लगाया है दोनों साइड में एक एक इंच पे, उसी के ऊपर देखिए ऐसे सिलाई करेंगे और नीचे जो बॉर्डर है देखिए बॉर्डर के ऊपर से इस प्रकार घुमा लेंगे। देख सकते हैं इसे सिलने के बाद ये जो पट्टी है देखिए पट्टी को मैंने किनारे से नहीं फोल्ड किया है, तो इसमें से पहले दो पॉइंट फैब्रिक देखिए ऐसे अंदर की तरफ करते हुए पूरे में किनारे किनारे सिलाई करेंगे। देख सकते हैं इसे फोल्ड करने के बाद बीच में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है देखिए इसको ऐसे कट कर लेंगे, यानी कि सिलाई से देखिए दो पॉइंट एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ते हुए इसकी ऐसे कटिंग कर लेना है और फिर ऐसे दोनों कॉर्नर पे देखिए ऐसे कट लगा लेंगे। देख सकते हैं फिर पट्टी को ऐसे सीधा करना है और इसके ऊपर देखिए ऐसे सिलाई कर लेना है। मार्जिन इसी पट्टी के नीचे दब जाएगा इस सिलाई से। देख सकते हैं पूरे पट्टी के ऊपर सिलाई करने के बाद ये पट्टी देखिए ऐसे अंदर के साइड में फोल्ड हो जाएगा। अगर फैब्रिक उठने वाला हो यानी कि अच्छा से ना बैठे तो यहाँ पे आप आयरन भी कर सकते हैं। अब देखिए इसको कवर करने के लिए हम डिजाइन तैयार करेंगे। तो जैसे कट हमने दो इंच का कट किया है बीच में, तो उससे लगभग एक इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा लेते हुए देखिए एक और पट्टी कटिंग करेंगे। ये मैंने देखिए लाइनिंग के फैब्रिक से कटिंग किया है। अब देखिए साड़ी से मैचिंग ये मैंने रेड कलर का फैब्रिक लिया है। इसमें से लगभग ढाई इंच लंबाई चौड़ाई के देखिए ऐसे स्क्वायर पीस में फैब्रिक कटिंग कर लेंगे। इसके बाद देखिए इसको ऐसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड करेंगे, यानी कि मैंने देखिए यहाँ पे चार फोल्ड इसको कर लिया है और नीचे से देखिए ऐसे सिलाई से फिक्स कर लेंगे ताकि ये ना खुले। इसी प्रकार देख सकते हैं मैंने सबको ये फोल्ड करके तैयार कर लिया है। अब देखिए ये मैंने बचा हुआ फैब्रिक लिया है sleeves में से, इसमें से भी लगभग सवा दो या फिर ढाई इंच चौड़ी पट्टी कटिंग करेंगे ऐसे।
देख सकते हैं इसकी चौड़ाई मैंने लगभग ढाई इंच लिया है। इसके बाद देखिए यहाँ पे ऊपर से लगभग डेढ़ दो इंच चौड़ी पट्टी ऐसे कट करके यहाँ पे रख लेंगे। लाइनिंग है तो इसको कवर करने के लिए मैंने देखिए ऊपर ही पट्टी रख लिया है। इसके बाद देखिए इसका सेंटर करेंगे और फिर ये जो हमने पट्टी डिजाइन तैयार किया है हाफ इंच छोड़ते हुए देखिए इसको ऐसे सेंटर में रखेंगे। और ये जो पट्टी हमने ढाई इंच चौली कटिंग किया है इसको ऐसे बीच से फोल्ड करते हुए देखिए ऐसे तिरछे में रखते हुए इसको ऐसे कवर कर लेंगे। देख सकते हैं पट्टी से जितना ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हो जाता है इसको ऐसे कट करके निकाल लेना है। अब देखिए फिर से रेड वाला फैब्रिक लेंगे और जहाँ तक ग्रीन वाला पट्टी है देखिए वहीं तक इसको ऐसे सेंटर में रखते हुए फिक्स कर लेंगे। और फिर देखिए ऐसे ये हरा वाला से इसको कवर करेंगे। तो पहले देखिए चाहें तो पहले छोटा छोटा पीस में इसको ऐसे कटिंग कर सकते हैं, यानी कि जितनी पट्टी की चौड़ाई है उसी के बराबर देखिए ऐसे कटिंग कर लेंगे। और फिर देखिए ऐसे इस पट्टी से इसको ऐसे ढक देंगे और यहाँ पे लगभग पौने इंच पट्टी छोड़ते हुए इसे सिलाई कर लेंगे। फिर से देखिए रेड वाला जो पट्टी हमने तैयार किया है उसको यहाँ पे रखेंगे, यानी कि देखिए जहाँ तक ये ग्रीन वाला फैब्रिक है बिल्कुल वहीं तक, उसके ऊपर नहीं जाना चाहिए, वहीं तक इसको रखते हुए सेंटर में फिक्स कर लेंगे ऐसे। फिर ऐसे ग्रीन वाला पट्टी से इसको ऐसे ढक देंगे और यहाँ पे देखिए ऐसे पौने इंच छोड़ते हुए फैब्रिक देखिए नीचे की तरफ सिलाई करेंगे दोनों साइड से। सेम इसी मेथड को फॉलो करते हुए देखिए ये हम पूरा पट्टी ये फैब्रिक से कवर कर लेंगे। देख सकते हैं ये कवर हो गया है। अब देखिए लाइनिंग के साइड से इसके ऊपर किनारे किनारे ऐसे सिलाई कर लेंगे। दोनों साइड में ऐसे सिलाई कर लेना है और फिर सिलाई से जितना ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हो गया है साइड में देखिए इसको ऐसे कट करके निकाल देंगे। तो इस प्रकार देख सकते हैं ये पट्टी हमारा तैयार हो गया। अब देखिए इसको ऐसे सेंटर में रखते हुए देखिए दोनों साइड से सिलाई कर लेंगे। अच्छे से सेंटर में पहले फिक्स कर लेना है और फिर देखिए यहाँ पे एक साइड से पहले सिलाई करेंगे, यानी कि नीचे से ही सिलाई करना स्टार्ट करेंगे देखिए यहाँ से, और इस प्रकार पूरे में सिलाई कर लेंगे। इसके बाद ऐसे दूसरे साइड में भी सिलाई करेंगे तो जहाँ से हमने ओपन रखा है वहीं से देखिए इस प्रकार पूरे में किनारे किनारे सिलाई कर लेंगे दूसरे साइड से भी। देखिए सिलाई करने के बाद आप चाहें तो सिलाई के ऊपर लेस भी लगा सकते हैं और नहीं भी लगाएंगे तभी ये बहुत ही प्यारा लगेगा।
तो मैं यहाँ पे देखिए लेस यूज नहीं कर रही हूँ, मैं ऐसे ही रखूँगी। सिर्फ सेंटर में देखिए एक एक मोती यहाँ पे अटैच कर लेती हूँ। तो हर डिजाइन्स के नीचे एक छोटा सा मोती देखिए ऐसे अटैच कर लेंगे। तो देख सकते हैं मैंने पूरे मोती अटैच कर लिया है। पहनने के बाद देखिए बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो इस प्रकार बनाइए और ट्राई कीजिए। देखिए मैंने इसी प्रकार ये दोनों sleeves तैयार कर लिया है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो आपको, देखिए थोड़ा सा भी अगर हेल्पफुल रहे आपके लिए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा इस वीडियो को। और चैनल पर नए हैं तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।